मैं इरान को नकसे से मीठा दूँगा, हम अब किसी की बात नहीं मानेंगे, बहुत हो गया। अब इरान को हमसे कोई नहीं बचा सकता है। इसरेल को गुस्से में देखकर पूरी दुनिया हैरान हो गई है। जिसका डर था, वही हुआ, इसराइल ने आखिरकार कर ही दिया ऐसा कांड, जिसकी वजह से इरान के राश्ट्रपती कहीं कहीं छुपते और भागते फिर रहे हैं। दरसल कल इरान ने इसराइल के उपर एक बहुत ही बड़ी अटैक कर दिया, जिसकी बजह से इसराइल में काफी लोग भी मरे और काफी बड़ी छती भी पहुँची है। यही बजह है कि इसराइल को बहुत बड़ी कांड करना ही पड़ी। इसराइल के इस एक्षन को देखकर पूरी दुनिया हैरान हो चुकी है और इसराइल को सांत कराने में लगी है। दरसल आपको याद ही होगा कि इसी साल अप्रेल के महीने में इसराइल और इरान के बीच जो भी लड़ाई हुई थी उस दोईरान अमेरिका ने इसराइल की खूब मदद की थी। लेकिन इस बार इसराइल की मदद के लिए कोई भी देश आगे नहीं आ रहा है। अब इसराइल के पास भारत ही एक मात्र ऐसा देश बचा हुआ है जो हर समय इसराइल के लिए खड़ा रहता है। जहां फाइटर, लड़ाकू, जहाजों को रखा गया था उस पे एक मिसाइल आकर गिर गई है। जिससे अमेरिका सहित जीतने भी यूरोपियन कंट्री है वो इरान के बिरुद्ध उतर गए है। लेकिन यहां तक तो ठीक ही चल रहा था लेकिन आईरान के लिए हद तो कही हिला सकता है। इस्राइल को गुसे में देखकर पूरी दुनिया हैरान हो गई है। गार्ड्सकोर कोर में दावा किया है कि जिन जिन मिसाइलों से हमला किया गए है। उन लेकिन इस्राइली डिफेंस फॉर्सज ने कहा है कि इरान की ओर से दागी गई अधिकतर मिसाइलों को इंटरसेप्ट कर लिया गया था इस्राइल का कहना है कि बहुत कम संख्या में मिसाइलें केंद्रिय और दक्षणी इस्राइल की कुछ जगहों को निशाना बना पाई थी जिसे काफी नुकसान का सामना करना पड़ा इस्माइल हानिया की मौत के बाद इरान ने एक तरह से धैर्य का इस्तेमाल किया था लेकिन अपने नजदी की सहयोगी हिजबुलाह पर इस्राइली एटैक से शुकरवार को नसर अल्लाह और निलो फर्शां की मौत हो गई थी जिससे उसके लिए ये खबर अपमान जनक बन गई और अपना बदला लेने के लिए इस्राइल पे हमला कर दिया हिजबुलाह एक शिया इस्लामी ग्रुप है जो की लेबनान की सबसे ताकतवर हतियारबंद फॉर्स बनाया है इस गुट का गठन भी गार्ड्सकोर के सहयोग से 1980 के दशक में किया गया था सितंबर से पहले इरान के नेताओं को लग रहा था कि हिजबुलाह के साथ जगडे के कारण इसराइल कमजोर पड़ जाएगा बलकि वो फिलहाल गजा में हमास के साथ भी उलज़ा पड़ा हुआ है जिससे इसराइल को इससे कुछ भी फर्क नहीं पड़ रहा है इरान अपने परमानू और मिसाइल ठिकानों को छुपा कर हिफाज़त के लिए हिजबुलाह के रॉकेटों और मिसाइलों के जखीरे में रखा हुआ है जुलाई में सत्ता में आये इरान के राष्ट्रपती मसूद पेजे शक्यान ने इसराइल पर इरान को एक ऐसे जंग के लिए उकसाने की गलती कर रहे है जिसमें अमेरिकी भी खिंचा चला आएगा और दुनिया विश्व वर्ल्ड वार की तरफ बढ़ जाएगा और साथ ही इन सब के बीच दुनिया की तीन बड़ी शक्तियां अमेरिका, चीन और रूस इस विवाद का हल तलाश करने में नाकाम दिखाई देती नजर आ रही है हमास के इसराईल पर साथ अक्टूबर के हमले के बाद फिर से तनाव अब घाहाजा, लेबनान और यमन के बाद इरान तक फैलता हुआ नजर आ रहा है इसराईली हमले में अब तक हमास और हिजबुल्ला के सीनियर नेताओं समेत हजारों लोग मारे जा चुके हैं इस युद्ध के दोरान इसराईल अपने दुश्मनों जिसमें हिजबुल्ला और हमास और इरान शामिल हैं, उनकी धजिया उडाता नजर आ रहा है पिछले ही हफते लेबनान में इसराईली हमले में हिजबुल्ला के प्रमुख हसन नसर अल्ला समेत संगठन के कई नेता भी मारे गए थे और उनके अलावा हिजबुल्ला के कई सीनियर नेता पहले भी मारे जा चुके हैं इस साल इरान की राजधानी तहरान में जुलाई के महीने में ही इरान के ऊपर एक ऐसे ही हमले हुवे थे, जिसमें हमास के प्रमुख इसमाईल हनिया भी मारे गए थे, इस्राइल ने इस हमले की जिम्मेदारी तो कुबूल नहीं की थी, लेकिन समझा यही जाता है कि इस हमले के पीछे तेल अवीव ही था, अमेरिका, ब्रिटेन और यूरोपीय यूनियन में शामिल कई देश, बलकि लेबनान में भी युद्ध रोकने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ये कोशिशें अब तक कारगर साबित नहीं हुई है, अमेरिका समेत कई देशों को यह डर है कि ग जो बाइडन ने कहा था कि युद्ध किसी के भी हित में नहीं होती है और उन्होंने कहा था कि इस समस्या का कूट नीतिक हल अब भी मुमकिन है, बलकि दीर्ग कालिक सुरक्षा को सुनिश्चित बनाने का रास्ता भी यही है, लेकिन हर तरह की अपीलों के बावजूद, इ इरान के हमले के बाद इसराइल की ओर से एक बार फिर इरान पर हमले की धमकी दी गई है, और बोला गया है कि इरान को नकसे से मिटा देंगे। हमले में मारे जाने वालों की संख्या एक हजार से अधिक है। दूसरी ओर गहारजा में। पिछले एक साल से अधिक समय में हमास के खिलाफ की गई जमीनी कारवाईयों के दौरान इसराइल के दरजनों सैनिक मारे गए और घायल हुए हैं। हिजबुल्लाह की ओर से पिछले साल साथ अक्टूबर के बाद से इसराइल पर रॉकेट दागे जाने का सिलसिला भी जारी रहा और इसराइली प्रधानमंत्री का दावा है कि पिछले एक साल के दौरान हिजबुल्लाह की ओर से इसराइल के विभिन इलाकों में कुल मिलाक आठ हजार से अधिक रॉकेट दागे जा चुके हैं। गहाजा की लड़ाई की शुरुआत के बाद से लाल सागर में इसराइल आने और जाने वाले समुद्री जहाजों को निशाना बनाते आए हैं। नहीं की गई थी। लेकिन आम राय यही है कि इस हमले के पीछे भी इसराइल ही था। इसराइल का कहना है कि वह मध्यपूर्व में सभी कारवाईयां अपनी रक्षा में कर रहा है। पिछले दिनों संयुक्त राष्ट्र में अपने भाषन के दौरान इसराइली प्रधान मंत अपनी रक्षा करनी है। उन्होंने इरान की तीखी आलोचना करते हुए कहा कि इसराइल इरान से मिलने वाले खक्षी द्रे से निपटने के लिए साथ अलग-अलग मोर्चों पर अपनी रक्षा कर रहा है। लेकिन अब भी प्रधान मंत्री बिन्यामिन नेतन याहू की ओर से जारी होने वाले बायानों को देख कर यही लगता है कि युद्ध खत्म करने की मांग और कूटनीतिक कोशिशों का इसराइल पर कोई असर नहीं हो रहा। सोमवार को सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर शेयर किये गए इरानी जनता के नाम तीन मिनट के वीडियो संदेश में इसराइली प्रधान मंत्री का कहना था मध्यपूर्व में कोई ऐसी जगह नहीं है जहां इसराइल नहीं पहुँच सकता और कोई ऐसा स्थान नहीं जहां हम अपने लोगों और देश की सुरक्षा के लिए नहीं जा सकते इसराइली प्रधान मंत्री का कहना था जुनूनी मुल्लाओं को अपनी उम्मीदें और सपना कुचलने न दें आप इससे बेहतर के अधिकारी हैं इरानी जनता जान ले कि इसराइल आपके साथ खड़ा है हम साथ मिलकर खोशहाल और शांतिपूर्ण भविश्य देखेंगे इरान के मिसाइल हमलों के बाद यह सवाल पैदा होता है कि दुनिया की बड़ी शक्तियां आखिर इस विवाद में शामिल पक्षों को युद्ध रोकने के लिए तैयार क्यों नहीं कर पा रही और अमेरिका के अलावा रूस और चीन जैसी विश्वशक्तियां इस मामले पर कोई प्रभावी भूमी का क्यों नहीं अदा कर पा रही